नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach, और आज का video और ज्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि हमारी क्लास नंबर है 23 और आज हम क्या सीखने वाले हैं कि भैया बहुत बार ये फेक ब्रेक Breakout जो नाम की चीज होती है आपको बहुत ज्यादा परेशान करती है, आपके स्टॉप लॉस लेके जाती है और आपको लॉस देती है। इस लॉस से कैसे बचना है, क्लास नंबर आ चुकी है 23। सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जितने भी भाई बहन पहली बार हमारी क्लास पे आ रहे हैं, ये क्लास नंबर 23 है, क्या कर रहे हो, YouTube की प्लेलिस्ट में जाओ, वहां Share market लिखा होगा, एक से लेकर 23 क्लास तक पूरी देखो ताकि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ऐसा कंटेंट मिले, ऐसा Share market का नॉलेज मिले कि आपका जीवन बदल जाए। और यही हमारी कोशिश है। सबसे पहले क्या करो, प्रेम बरसा दो कमेंट बॉक्स में कि सीरीज आपको कैसे लग रही है। मैंने कहा था ना, चाहे एक महीना लग जाए, दो महीना लग जाए, छह महीना या साल भर लग जाए, ऐसे ही फ्री video और बढ़िया video आते रहेंगे ताकि आपको Share market का पूरा नॉलेज मिले। और कुछ भाई बहन अभी गुरुकुल को ज्वाइन नहीं कर पाए हैं क्योंकि एडमिशन फुल हो चुके थे, वो भी चिंता ना करें क्योंकि कुछ ही दिनों के बाद हम एक और बैच शुरू करने वाले हैं, इसलिए और कुछ नए रिकॉर्डेड कोर्स भी लेके आने वाले हैं जो बहुत ही कम कॉस्ट में होंगे और बहुत अच्छा कंटेंट होगा उसके अंदर। उसके लिए सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, हमारा एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लो और जब भी कोई नया कोर्स या कोई भी नई एक्टिविटी होती है तो वहां पर आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, पता चल जाएगा। ये आपका प्रेम है। और टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे भी जुड़ जाओ ताकि सारे के सारे लेटेस्ट video अपडेट आपको वहां भी आते रहे। और यदि अभी तक ट्रेडिंग कोई खाता नहीं खोला है आपने तो वहां पर भी लिंक है, उसको भी आप डाउनलोड करके अपना ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हो। चलिए, तो आज जो है सबसे मजेदार video होने वाला है। क्या video का नाम है कि अब नहीं होगा नुकसान, Fake Breakout जो है उसको आप कैसे पहचान सकते हैं। इसमें कुछ ऐसे डिटेल और ऐसे सीक्रेट बता दिए हैं ना कि पेड कोर्स वाले भी नहीं दे पाएंगे इस सीक्रेट को, ये बात याद रखिएगा। अब ध्यान से सुनिए कि कैसे हम इसको सीख सकते हैं। सबसे पहले आप सभी को पता है हम मॉन्क ट्रेडर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, इसलिए डिसिप्लिन में रहना है, रूल्स को फॉलो करना है, हमेशा पेशेंस के साथ काम करना है और जितने भी लोग कंसिस्टेंसी की पावर को नहीं जानते हैं उन्हें जानना है, लालची कभी नहीं बनना है, हमेशा पेशेंसफुल और आराम से काम करना है। बहुत पैसा है इस मार्केट में या इस दुनिया में, किसी का छीन कर आपको नहीं लेकर जाना है, ये बात याद रखिएगा। और हमेशा जो भी सीखे उसे किसी और को भी सिखाए ताकि आपका ज्ञान भी बढ़े। आप ध्यान से सुनो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि पहले यह तो पता लगा लो कि Fake Breakout कहते हैं किसको है या फेक ब्रेकडाउन किसको कहते हैं। देखिए, आप नीचे जाए ब्रेकआउट करें या ऊपर जाए ब्रेकआउट करें, ब्रेकडाउन बोलो, सब एक ही बात है, ठीक है। लेकिन हम स्पेशली जब ऊपर की ओर तोड़ता है मार्केट तो उसको ब्रेकआउट कह देते हैं, ऐसे ऐसे करता है, ऊपर की ओर तोड़ता है तो ब्रेकआउट कह देते हैं, और जनरली जब ऐसे नीचे की ओर तोड़ता है तो ब्रेकडाउन कह देते हैं। तो यदि मैं ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट में से कुछ भी इधर उधर बोलूं तो टेंशन मत लेना, वो बात वही होगी। मेरे मुंह पर ऊपर को ब्रेकआउट रटा हुआ है और नीचे को ब्रेकडाउन रटा हुआ है, तो टेंशन मत लेना। यदि नीचे ब्रेकआउट सुनते हो आप तो वो भी सही है, कोई भी चीज गलत नहीं है।
पहले ये सीख लो कि ब्रेकआउट किसको बोलते हैं, क्योंकि जो नए भाई बहन होंगे उनको यही नहीं पता होगा। तो क्या होता है कि जब प्राइस, मतलब जो प्राइस होता है वो जब किसी महत्वपूर्ण लेवल को तोड़कर वापस उसी एरिया में आ जाता है, उसे कहते हैं Fake Breakout. देखो आपको ब्रेकआउट नहीं पता, पहले वो भी सिखा देता हूं, कोई वाली दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए क्या होता है कि जब भी कहीं पर प्राइस किसी भी रेंज में इस प्रकार से घूम रहा होता है, ठीक है, इसके और भी पैरामीटर्स है, लेकिन एक रेंज वाला मैंने आपको बार-बार सिखाया है, इसलिए इसको पहले बता देता हूं। तो जब भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस पर प्राइस जो है बार-बार घूम रहा होता है, वहीं पर घूम रहा होता है और किसी भी एक और निकल जाता है। देखो बहुत देर इन दो लाइंस के बीच में था, सपोर्ट रेजिस्टेंस वाले कोर्स में मैंने सिखाया था आपको कि ये कैसे बनाते हैं लाइंस, बहुत डिटेल में सिखाया था। और जब भी किसी एक और प्राइस निकल जाएगा, जब भी किसी एक और निकल जाएगा, चाहे वो ऊपर निकल जाए या फिर कहां निकल जाए, नीचे की ओर निकल जाए, तो इसको कहते हैं ब्रेकआउट। क्या कहते हैं? ब्रेकआउट। अब थ्योरी ये है कि आपको ब्रेकआउट को ट्रेड करना चाहिए, ठीक है, ब्रेकआउट को ट्रेड करना चाहिए, ऐसा थ्योरी है, ऐसा सिखाया जाता है। लेकिन दिक्कत क्या होती है कि ब्रेकआउट जो होते हैं वो फेल भी हो जाते हैं। फेल होने का क्या मतलब है कि जैसे ही इसको तोड़ा तो आप तो बैठे रहते हैं कि भाई इसको तोड़ेगा तो हम ट्रेड लेंगे। अब जो समझदार लोग हैं वो क्या करते हैं, सपोर्ट पर बाय करते हैं। मतलब यदि उनको यहां पर ट्रेड लेना है तो वो यहीं पर ले लेंगे, सपोर्ट पर इंगल्फ कैंडल बनेगा तभी ले लेंगे। अब जो ब्रेकआउट को ही ट्रेड करते हैं वो वेट करते हैं कि भैया जब ब्रेकआउट होगा तो ही मैं ट्रेड करूंगा। अब वो ब्रेकआउट होने पर दो चीजें हो सकती है, या तो वो ब्रेकआउट जो है वो काम कर जाए, मतलब वो वहां से मार्केट ऊपर चला जाए, या फिर सबसे बड़ी दिक्कत जो होती है और वो ये होती है कि ज्यादातर ब्रेकआउट फेल हो जाते हैं। ध्यान से सुनिएगा और अपनी कॉपी में नोट्स भी बनाते चलिए कि ज्यादातर ब्रेकआउट जो होते हैं वो फेल हो जाते हैं। फेल क्यों होते हैं? क्योंकि जो बड़े लोग हैं ना, जो बड़े लोग हैं, इंस्टीट्यूशंस है, उनको पता है कि हर एक व्यक्ति यहां पर इसीलिए बैठा है कि यहां पर जैसे ही ब्रेकआउट आएगा वो ट्रेड करेगा। तो मोस्टली ब्रेकआउट्स जो होते हैं वो फेल हो जाते हैं। तो दो प्रकार के सेटअप बनते हैं, दो प्रकार के सेटअप बनते हैं। एक सेटअप को कहते हैं B R E A K out setup, एक, एक सेटअप को क्या कहते हैं, ब्रेकआउट सेटअप। तो कई लोग इसको ट्रेड करते हैं, ब्रेकआउट सेटअप को ट्रेड करते हैं। मैं कहता हूं इसको तो ट्रेड करो, लेकिन उससे खतरनाक वाला सेटअप देता हूं, उसको कहते हैं Fake Breakout setup. क्या कहते हैं? Fake breakout setup. ये Fake Breakout क्या है कि जब मार्केट ऊपर जाएगा तो आप नहीं खरीदोगे, ठीक है, आप नहीं खरीदोगे। कब खरीदना है कब बेचना है अभी बता रहा हूं, लेकिन ऊपर जाएगा तो आप नहीं खरीदोगे, आप इंतजार करोगे कि ये Fake Breakout कर रहा है क्या, क्योंकि यदि Fake Breakout हुआ और नीचे आया मार्केट तो तबाही मचाता है ये, फिर बहुत स्पीड से नीचे जाता है, क्योंकि वहां पर बहुत सारे लोगों के स्टॉप लॉस लगे होते हैं और उसी को तोड़ता हुआ नीचे चले जाता है और सारे लोग और वहां से एग्जिट करते हैं पोजीशन को, तो वो और जल्दी जल्दी नीचे जाता है। तो ये बात समझिएगा कि आपको एक तो ब्रेकआउट को भी ट्रेड कर सकते हैं, एक Fake Breakout को भी ट्रेड कर सकते हैं। इसके ब्रेकआउट के चांसेस बहुत कम होते हैं, मतलब ये 40-50% ही चांसेस होते हैं कि ये सफल हो, है ना। फिफ्टी, 50 से 60% चांसेस क्या होंगे, ये असफल हो जाएंगे। लेकिन Fake Breakout यदि आपको मिल गया कि ऊपर गया प्राइस, किसी को चकमा दिया, धोखा दिया, अभी बताने वाला हूं कैसे थोड़े दिन पहले ही धोखा दिया था, और वहां से यदि वापस आ जाता है तो ये मजेदार चीज होगी, वो ट्रेड आपका बहुत सफल होगा, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो क्या कहते हैं हम इसे, Fake Breakout या ब्रेकआउट। ब्रेकआउट समझ गए, किसी प्राइस को तोड़ना, किसी लेवल को तोड़ना। और Fake Breakout क्या होता है कि उसी लेवल, उसी एरिया में वापस घुस जाता है जब प्राइस, तो उसको कहते हैं Fake Breakout. देखिए यहां पर क्या हुआ, यहां पर मैंने एक लाइन खींची है, यदि ये लाइन नहीं खींच दिख रही हो तो मैं फिर से बता देता हूं। देखिए ये हमने एक अभी थोड़े दिन पहले का ही ट्रेड था, यहां पर क्या था, रेजिस्टेंस था, ठीक है, और यहां पर ये वाली लाइन थी, यदि नहीं दिख रही तो मैं फिर से बना देता हूं। तो ये आपके लिए एक सपोर्ट की लाइन होगी। तो हम यहां पर मार्केट में लाइव देख रहे थे, है ना, ये पांच मिनट के चार्ट में था निफ्टी के अंदर, तो हम लाइव में मार्केट में देख रहे थे। तो यहां पर क्या हुआ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह कैंडल बनी, चौदह पंजे सत्तर, मतलब सत्तर मिनट तक, लगभग डेढ़ घंटे से ऊपर सत्तर मिनट तक क्या हुआ कि यहां पर मार्केट जो है साइडवेज था। अब ध्यान से सुनना क्या हुआ, साइडवेज था। अब हर व्यक्ति वेट कर रहा होगा कि जिधर टूटेगा उधर मैं खरीदूंगा, है ना, यही होता है ना break out trade का मतलब क्या होता है कि जिधर टूटेगा उधर ही मैं खरीद लूंगा। अब क्या हुआ, यहां पर एक बड़ी सी लाल कैंडल आई, यहां पर एक बड़ी सी लाल कैंडल आई। अब हर एक व्यक्ति ने क्या किया होगा, यहां पर ट्रैप हो गया होगा, यहां पर खरीद लिया होगा, और ये बहुत बड़ी कैंडल थी, यहां पर आई थी, तो हर व्यक्ति ने यदि खरीदा भी होगा यहां पर तो इसका स्टॉप लॉस बहुत बड़ा था। ये करीबन पच्चीस रुपए की कैंडल थी या तीस रुपए की कैंडल थी अच्छी स्ट्राइक प्राइस में। अब इतनी बड़ी कैंडल थी जब ये, और पच्चीस से तीस रुपए का स्टॉप लॉस था। अब जो भी लालची हुआ होगा उसने रिटेस्ट होने का वेट ही नहीं किया होगा और यहीं पर बाय कर लिया होगा। अब ध्यान से देखना, यहां पर बाय कर लिया होगा। अब पांच, दस और पंद्रह, पंद्रह मिनट तक वो प्राइस वहीं रहा। अब सब लोग एक्साइटेड होंगे कि पंद्रह मिनट तक प्राइस वही है, अब तो और नीचे जाएगा, अब तो और नीचे जाएगा। लेकिन बड़े बड़े सेलर्स जो है उन्होंने, रिटेलर जो है उनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। और फिर क्या हुआ ध्यान से देखना, उसके बाद ये पंद्रह मिनट यहां पर मार्केट ने वेट किया और एक बड़ी हरी कैंडल आई। ये कम से कम तीस से पैंतीस रुपए चालीस रुपए की कैंडल थी अच्छी स्ट्राइक प्राइस में। आप ध्यान से देखिएगा, इसे ही कहते हैं फेक ब्रेकडाउन। ये देखिए यहां पर ब्रेकडाउन हुआ, नीचे की ओर गया मार्केट, पंद्रह मिनट यहां पर झुलाया भी। वैसे तो कई बार ऐसे झुलाता नहीं है, सीधा का सीधा फेक ब्रेकडाउन होता है और सीधा ऊपर आ जाता है, है ना। ये हरी कैंडल ये तीन कैंडल के बाद नहीं बनती, सीधी ही बन जाती है कई बार। लेकिन कई बार क्या करती है वो और लोगों को अट्रैक्ट करती है कि अब तो नीचे जाएगा, ऊपर नहीं आ रहा ना, तो व्यक्ति क्या सोचता है कि और खरीद लूं और खरीद लूं, है ना, क्वांटिटी को बढ़ा लेता है ताकि और नीचे जाएगा तो उनको प्रॉफिट होगा। और एक ही कैंडल आई, इस कैंडल का साइज देख सकते हैं आप, यहां पर बहुत बड़ा साइज है, तो ये एक ही कैंडल आई, यहां पर सबने ऐसे लगा कर रखा होगा लगभग इस लेवल पर, और उसी कैंडल ने सब लोगों का स्टॉप लॉस ले लिया। और उसके बाद देखिए एक कैंडल ये, दूसरी कैंडल ये, तीसरी ये, चौथी ये, पांचवी ये, और यहां तक फिर मार्केट आ गया। इसको क्या कहते हैं, मार्केट ने फेक ब्रेक डाउन किया और उसके बाद जो है मार्केट ऊपर चला गया। अब मुझे यहां पर किसने बचाया, बाप का हाथ सेटअप है, उसका एडवांस लेवल है, जिसको यदि आपको सीखना है तो वो तो आपको स्ट्रेटेजी हम सिखाएंगे गुरुकुल के अंदर। आप उसको ज्वाइन करने के लिए हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिएगा, ये एडवांस स्ट्रेटेजी ने मुझे बचा लिया, क्योंकि इधर ही कहीं बाप का हाथ सेटअप दिख रहा था मुझे, तो यहां पर मुझे रोक लिया कि नहीं, यहां पर ट्रेड नहीं लेना है, यहां पर सपोर्ट है, है ना। और अभी एक और चीज दिखाऊंगा, वो भी यहां पर दिख गई थी, इसलिए हमने यहां पर ट्रेड नहीं लिया था। और उसके बाद ये बड़ी सी कैंडल बनी, यहां गया मार्केट और फिर तो खैर साइडवेज हो गया था मार्केट। लेकिन ये होता है फेक ब्रेकडाउन, आपको समझ में आ गया होगा। अब ध्यान से सुनिएगा कि फेक ब्रेकडाउन को कैसे पहचानना है, मैंने कैसे पहचाना या आप कैसे पहचान सकते हैं, उसके तीन चार तरीके हैं, वो हम आपको सिखा देते हैं। सबसे पहले लेकिन आपको सीखना होगा कि एक्चुअल में मार्केट में खरीदना कहां चाहिए और बेचना कहां चाहिए। यदि आपको बेसिक स्ट्रक्चर ही नहीं पता मार्केट का कि खरीदते कहां हैं बेचते कहां हैं, तो आप हमेशा नुकसान में जाएंगे। ध्यान से सुनिएगा क्या करना है आपको। जब भी अप ट्रेंड चलता है, देखो मार्केट जब भी अप ट्रेंड में होता है तो मार्केट के अप ट्रेंड में आपको हमेशा सपोर्ट पर खरीदना चाहिए। इस लाइन को यदि आपको थोड़ी अक्ल है तो आप इस लाइन को जो है अपनी नोटबुक, नोटबुक में नोट्स में लिख लेंगे कि जब भी मार्केट अप ट्रेंड में होता है तो आपको सपोर्ट पर खरीदना होता है। कौन से सपोर्ट? ये है ना, यहां कभी नहीं खरीदना है। कई लोग गलती क्या करते हैं, मार्केट को यहां पर खरीदते हैं, है ना, जब भी सीधी सीधी रैली करता है ना तो उसमें खरीदते हैं, जबकि हमें हमेशा मार्केट को कहां खरीदना होता है, जब मार्केट सपोर्ट पर आता है। जब भी मार्केट सपोर्ट पर आता है तो हमको मार्केट में खरीदना चाहिए। सपोर्ट कौन से होते हैं? ये हायर लो है ना, इसको क्या कहते हैं? हायर हाई, ये सब पढ़ाया है मैंने। और इसको क्या कहते हैं? हायर लो, हायर हाई, और इसको क्या कहते हैं? हायर लो। तो जब भी मार्केट हायर लो पर आएगा तो हमको इस टाइम में क्या करना है, हमको बाय करना है, हमको खरीदना है। ध्यान से सुनना। और जब भी मार्केट को बेचना है तो हम कहां बेचते हैं? ये यहां पर रेजिस्टेंस पर बेचते हैं, ठीक है, यहां पर कभी नहीं बेचते हैं। ये हमने पहला ही सीखा है। तो पहले मैं आपके बेसिक फंडे क्लियर कर दूं, क्योंकि बेसिक फंडे नहीं क्लियर होंगे तो ये मार्केट ऐसा यहां आएगा, आप यहां पर बाय करने की कोशिश करोगे और मार्केट वापस ऊपर चला जाएगा, आपका ऐसे ले लेगा। कई बार आप कहते हो ना कि मैंने तो यार सही खरीदा था, मेरी डायरेक्शन में भी गया, लेकिन मेरा स्टॉप लॉस लेकर चला गया। क्यों लेकर चला गया? क्योंकि आपको बेसिक स्ट्रक्चर ही नहीं पता है मार्केट का कि मार्केट भगवान चलते कैसे हैं। गुरुकुल के बच्चों को सब पता है। आप लोग बता दो जरा, चार दो, चार तीन, छह दो, है ना, फिर इसके बाद पांच दो, पांच तीन क्या होता है। जितने भी गुरुकुल के बच्चे ये video देख रहे हैं ना, ये क्या क्या होते हैं, मैंने क्या क्या लिखा है अभी, चार दो, तीन दो, तीन का होता भी है कि दो नहीं होता है, छह का दो क्या होता है, ये सब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरा हमारे यूट्यूब वाले भाई बहनों को बता दो, ताकि उनको भी पता चले कि ये चार दो तीन दो ये क्या कर रहे हैं, ठीक है, उनको भी पता चले। तो यहां पर आपको मैंने बेसिक स्ट्रक्चर समझा दिया कि मार्केट का बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, और यहां पर आप बहुत अच्छे से समझ गए कि कहां खरीदना है। अप ट्रेंड में हमेशा कहां खरीदते हैं, सपोर्ट पर खरीदते हैं, और डाउन ट्रेंड में क्या करते हैं, हमेशा रेजिस्टेंस पर बेचते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, आप Fake Breakout को कैसे पहचानेंगे? सबसे पहला तरीका, तीन चार तरीके हैं, सारे के सारे सिखाऊंगा, लेकिन पहला तरीका पहले सिखा रहा हूं। देखो, avoid momentum breakout trade in area of value. इसका क्या मतलब है सब कुछ समझा रहा हूं मैं, आप ध्यान से देखना। अभी यही वाले ट्रेड की बात की थी मैंने, है ना, जिसको हमने अवॉइड किया था कि नीचे जा रहा था, एक बड़ी लाल कैंडल बनी थी, लेकिन हमने ट्रेड नहीं लिया था। क्यों नहीं लिया था, उसका लॉजिक क्या था और आप कैसे पहचान सकते हो, वो सारी की सारी बातें सिखा रहा हूं। देखो, जब भी हम किसी मार्केट को, चाहे कोई भी इंडेक्स हो, उसको ट्रेड करते हैं तो पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या खींचते हैं, रेजिस्टेंस की लाइन और सपोर्ट की लाइन, है ना। एरिया ऑफ वैल्यू देखते हैं, हमने ये पहले भी बात की है कि कहां पर हम खरीदेंगे, कहां पर बेचेंगे। अब ध्यान से देखिएगा, हमारी पहले से ये लाइन लगी थी, ये देखो पिछले दिन का ये मार्केट है, है ना। यहां पर हमने एक एरिया ऑफ वैल्यू निकाल कर रखा था कि यहां पर एक बाइंग आ सकती है। ये देखो इस प्रकार से आपको भी लगा के रखना होता है। अब ध्यान से देखिएगा, ये एरिया ऑफ वैल्यू है, इसका मतलब क्या है कि यहां पर जब भी मार्केट आएगा तो हमें बाय करना है, ना कि सेल करना है, ठीक है। जब भी मार्केट एरिया ऑफ वैल्यू पर आता है, मतलब सपोर्ट पर आता है, तो हमें कभी भी खरीदना नहीं चाहिए, सपोर्ट पर, सॉरी, कभी भी बेचना नहीं चाहिए, सपोर्ट पर हमेशा बाय करना चाहिए। ये कई बार पढ़ाया है मैंने, फिर भी आप लोग मूर्खता करते हो, गलती करते हो। देखो ये है सपोर्ट की लाइन, ये है रेजिस्टेंस की लाइन। यहां क्या करते हैं हम हमेशा बाय, है ना, बी यू वाई, बाय करते हैं, और यहां पर क्या करते हैं हम लोग, सेल करते हैं। इतनी बात मैंने कई बार सिखा दी है। अब ध्यान से देखना कि ये वाला एरिया कौन सा है, ये वाला एरिया जो है वो बाय का एरिया है। लेकिन आप लोग क्या करते हो गलती, आप लोग आगे पार्ट पीछे सपाट, कि मार्केट को यहां ट्रेड करना है तो मैं यहीं देखूंगा, पीछे क्यों देखूंगा, पीछे क्या हुआ मुझे क्या मतलब है। अरे भैया पीछे इसलिए देखना है ताकि आपको एरिया ऑफ वैल्यू पता चले कि कहां पर खरीदना है, कहां पर बेचना है। यदि यही नहीं पता चलेगा तो आप ट्रेडिंग कैसे करोगे या स्टॉक को खरीदोगे कैसे। तो ये एरिया ऑफ वैल्यू था, हमने पहले एरिया ऑफ वैल्यू पकड़ा और हमने यहां पर लाइन लगा कर रखी थी। अब ध्यान से देखो, जैसे ही एरिया ऑफ वैल्यू में ये विक आई, यहां पर ध्यान से देखना, ये वाली विक आई, क्या कमाल हुआ, मार्केट गिरा ही नहीं। तीन चार पंद्रह मिनट तक मार्केट वहीं रहा, पांच पांच मिनट की कैंडल में, और सीधा यहां पर एक बाइंग आई और बहुत बड़ी हरी कैंडल बनी और मार्केट जो है हाई मार्कर आ गया नीचे, ठीक है। तो यहां पर पहली चीज जो है आपको ध्यान रखना है कि जब भी मार्केट एरिया ऑफ वैल्यू के पास में है तो ना तो आप बाय करेंगे वहां पर और ना ही आप सेल करेंगे। देखो यहां पर बहुत सारे लोग सेल कर रहे थे, ये कौन सा एरिया ऑफ वैल्यू है, ये डिमांड का एरिया ऑफ वैल्यू है। कौन सा है? डिमांड का एरिया ऑफ वैल्यू। यहां पर डिमांड है, सप्लाई नहीं है। जहां पर सप्लाई होगा वहां पर बेचते हैं हम, जहां पर डिमांड होता है वहां पर खरीदते हैं हम। लेकिन लाल कैंडल देखी और बंदर जैसे उचाक मारी और क्या कर दिया, उसको बाय कर लिया, क्या पुट बाय कर लिया। अब उसमें क्या हो गया, आप ट्रैप हो गए। क्यों ट्रैप हो गए? क्योंकि आपने गलती की। क्या गलती की? आपने पिछला मार्केट देखा ही नहीं, पिछले दिन या उसके पिछले दिन देखा ही नहीं कि वहां पर मार्केट ने एक एरिया ऑफ वैल्यू क्रिएट करके आया था। वहां पर बताया था कि यहां पर आएगा तो मैं और ऊपर चढ़ सकता हूं एक दो बार, तो वहां पर एरिया ऑफ वैल्यू है। नहीं पता एरिया ऑफ वैल्यू क्या है तो एक पीछे video बनाया है, थोड़ा ध्यान दो। ये कितनी क्लास हो गई, तेईस बाईस क्लास में इतना कुछ रहस्य बता दिया है कि जीवन सुधर जाएगा आपका। लेकिन क्या करे, वही बात है कि आगे पाट पीछे सपाट। मैं तो गरीब हूं, मैं सीख नहीं सकता, मैं कर नहीं सकता। मुझे आप लोगों से एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का भी आंसर दीजिएगा। बहुत सारे भाई बहन नीचे कमेंट बॉक्स में लिखते हैं मैं गरीब हूं, मैं नहीं कर सकता, या मैं पैसे नहीं दे सकता, या मैं आ, कुछ नहीं कर सकता। मेरे को ये बताइए, जब आप गरीब हैं, आपके पास पैसे ही नहीं है, तो आप स्टॉक मार्केट में आ क्यों रहे हैं? स्टॉक मार्केट किसके लिए है आपको पता है? जिनके पास इनिशियल लेवल पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए पैसा है। यह बात आपको समझना होगा। यदि आपके पास पैसा ही नहीं है तो स्टॉक मार्केट कोई पेड़ थोड़ी ना है जहां से अमरूद गिरने वाले हैं और आपको मिलने वाले हैं। भाई साहब, जब आप जॉब पर जाते हैं, नौकरी करते हैं, तो वहां पर क्या होता है, आपको पैसा मिलता है। दिन भर जो मेहनत करते हैं उसका पैसा मिलता है मंथ के एंड में आपको। तो ये कोई वो चीज थोड़ी है, स्टॉक मार्केट वो जगह थोड़ी है जहां पर आप दिन भर मेहनत करें तो आपको पैसा मिलेगा ही। अरे भैया, स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट की जगह है और इन्वेस्टमेंट के लिए इनिशियल लेवल का कैपिटल तो चाहिए ही ना। इतनी बात तो आपको समझना पड़ेगा। तो कई भाई बहन जब ये वाला कॉमेंट करते हैं ना कि मेरे पास पैसे ही नहीं है, मैं गरीब हूं, है ना, तो मुझे बड़ी हंसी भी आती है और मुझे बड़ा दुख भी होता है कि यार फिर जब पैसा ही नहीं है तो स्टॉक मार्केट में आना क्यों है? आपको बेसिक लॉजिक ही नहीं पता क्या? आप लोगों को लग रहा है कोई जॉब है, मैं दिन भर यहां बैठूंगा चार्ट के सामने तो चार्ट मुझे पैसे निकाल के दे देगा। अरे भैया ऐसा नहीं है ये। यदि आपकी ऐसी सोच है ना तो प्लीज उसको थोड़ा सा सुधारने की कोशिश कीजिए। स्टॉक मार्केट कोई जॉब नहीं है कि स्क्रीन के साथ आप सामने आप घंटों बैठेंगे तो आपको पैसा निकाल के दे देगा। स्टॉक मार्केट एक इन्वेस्टमेंट की जगह है। यदि आपके पास पैसा पड़ा है तो आप अपने पैसे को वहां निवेश कर सकते हैं, ना कि कोई नौकरी है कि आप नौकरी करेंगे और पैसा देगा वो आपको। इसलिए इस बात को समझिएगा। चलो वापस आते हैं टॉपिक पर कि यहां पर जो है एरिया ऑफ वैल्यू था, और एरिया ऑफ वैल्यू में कभी भी आप क्या करते हैं, एरिया ऑफ वैल्यू देखकर काम करते हैं। यदि सपोर्ट का एरिया ऑफ वैल्यू है, डिमांड जोन का एरिया ऑफ वैल्यू है, तो आप क्या करेंगे, वहां पर खरीदेंगे ना कि बेचेंगे। इस एरिया में जैसे ही आएगा और एक इंगल्फ कैंडल बनाता है या कोई भी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है, तो आप हमेशा वहां पर क्या करते हैं, खरीदते हैं। अब ध्यान से सुनना, जब भी जब भी आपको एक रेजिस्टेंस एरिया मिलेगा या फिर सप्लाई जोन मिलेगा तो वहां पर आप कभी भी खरीदते नहीं है। अब कई मूर्ख कैसे होते हैं, कई लोग कैसे होते हैं कि यहां पर बड़ी बड़ी चार तीन चार ग्रीन कैंडल बन गई तो अब यहां खरीदने के लिए जाएंगे। यही तो गलती करते हो तुम लोग, खरीदते ही गलत जगह हो, बेचते ही गलत जगह हो, तो प्रॉफिट कैसे होगा? नहीं होगा। तो आपको यहां खरीदना चाहिए, यहां बेचना चाहिए। अब तुम लोग उल्टा करते हो, यहां क्या करते हो, बाय।
अरे यहां और ऊपर जाएगा, बाय करूंगा, फिर तुम्हारी दिक्कत हो जाती है। यहां पर क्या करते हो, सेल, बस फिर तुम लोगों को वही दिक्कत आती है, सर मैं जैसे ही खरीदता हूं मार्केट उल्टा भागता है। अरे उल्टा भागेगा क्यों नहीं, तुम लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट ही नहीं पता तो मार्केट तो उल्टा भागेगा और तमाचे मारेगा। क्यों मारेगा? क्योंकि तुम भगवान मार्केट की चाल को ही नहीं जानते हो। तो ये पहली बात तुम लोगों को समझना है, पहला कॉन्सेप्ट समझना है कि क्या करना है आपको Fake Breakout को पहचानने के लिए एरिया ऑफ वैल्यू या मोमेंटम देखना है और उस मोमेंटम की दिशा में एरिया ऑफ वैल्यू नहीं होना चाहिए। इस बात को समझना पड़ेगा। यदि नहीं आई है पीछे video करो, थोड़ा सा बार बार देखो कि मैंने क्या बोला है, या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछो तो मैं तुम्हारे कमेंट देखकर फिर से एक और video बनाऊं कि क्या दिक्कत हो सकती है। चलिए अब दूसरा पॉइंट जानते हैं कि Fake Breakout को हम कैसे पहचान सकते हैं। अब ध्यान से देखिएगा। चलो यहां पर देखिए, wait for consolidation before breakout, ये सबसे अच्छा तरीका होता है भैया यदि आपको ब्रेकआउट को ट्रेड करना है तो। देखिए जब भी सीधा सीधा मार्केट जाए और ब्रेकआउट कर दे तो आपको कभी भी, या ब्रेकडाउन कर दे तो आपको कभी नहीं खरीदना चाहिए। एरिया ऑफ वैल्यू देखना चाहिए, यदि वहीं कहीं पर एरिया ऑफ वैल्यू है बाइंग का या सेलिंग का तो थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए कि उस एरिया में आपको ना तो खरीदना चाहिए ना बेचना चाहिए, आपको थोड़ा वेट करना चाहिए कि मार्केट वहां पर कैसे रिएक्ट करता है। अब ध्यान से सुनना, अगला पॉइंट जो है, दूसरा जो तरीका है इस बात को सीखने का कि कैसे पकड़े, तो आप क्या कीजिए भैया, जब भी ब्रेकआउट हो तो कंसोलिडेशन का वेट कर लो ना, क्या दिक्कत है। जहां पर जितनी ज्यादा देर कंसोलिडेट करता है उसके बाद मार्केट उतनी तेजी से फटता है। तो आप देखिए यहां पर क्या हुआ, एग्जाम्पल लगाए हैं मैंने, यहां पर देखिए मार्केट बहुत देर तक यहां पर कंसोलिडेट करता रहा, देखो करीबन एक आध घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा यहां पर कंसोलिडेट करता रहा, और कंसोलिडेट करने के बाद मार्केट ने क्या किया, एक ब्रेकआउट दिया, एक ब्रेकआउट दिया, और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये सीधा का सीधा मार्केट ऊपर निकल गया। बढ़िया प्रॉफिट हुआ ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो यहां पर ट्रेड नहीं ले पाए, अब आप यहां पर ट्रेड लेना चाह रहे हो, यहां पर भी देखो इस एरिया में क्या हुआ, बहुत देर तक मार्केट ने कंसोलिडेट किया, साइडवेज रहा, और उसके बाद क्या किया, यहां पर देखो ब्रेकआउट कर, कर दिया और उसके बाद वापस से एक बार फिर से प्रॉफिट दे दिया। तो आप लोग क्या करते हो, खरीदने के इतने खरीदने के लिए इतने उतावले रहते हो कि बस आज मार्केट में आया हूं, और तुम लोगों का दिल अंदर से ऐसे ऐसे धक धक भी कर रहा होता है, तो तुम लोगों का ऐसा धक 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 कर रहा है लेते समय, या घबराहट हो रही है, या लू नहीं लू, वो बटन पे क्लिक करूं नहीं करूं, यदि ऐसा हो रहा है ना तो प्लीज थोड़ा सा शांत हो जाइए। मॉन्क ट्रेडर कम्युनिटी का जो मकसद है उसे पहचानिए। आप लोगों ने लर्निंग की ही नहीं है इसलिए आपको वो सब कुछ हो रहा है। कैसे हो रहा है, धक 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 ऐसे होता है, या फिर हाथ पांव हिलने लगते हैं, या जैसे ही ट्रेड लिया एकदम सुकुड़ के बैठ जाते हो ऐसे कि अब क्या होगा। ये सब इसलिए हो रहा है तुम्हारे साथ। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, हंसो भी कि किस किस के साथ ऐसा होता है और क्यों होता है, उसका कारण बता रहा हूं। क्योंकि तुम लोग क्या करते हो, सीखते हो नहीं, प्रॉपर स्ट्रेटेजी होती नहीं, प्रॉपर सेटअप होता नहीं, कहीं भी ट्रेड ले लेते हो और उसके बाद तो ये दिक्कत होनी ही है, क्योंकि तुम्हें तुम्हारे ऊपर ही भरोसा नहीं है कि जो ट्रेड तुमने लिया है वो सफल होगा कि नहीं होगा। और कब पता चलेगा कि सफल होगा या नहीं होगा, वो पता चलेगा कि एक्सपीरियंस बढ़ेगा, पांच छह महीने काम करोगे मार्केट के अंदर एक सेटअप पर, तब तुमको भरोसा होना शुरू होगा। तो ये कंसोलिडेट करने दो मार्केट को, उसके बाद ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने दो, तब खरीदो।
कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इससे क्या होगा कि तुम लोग क्या करोगे, एक Fake Breakout से बच जाओगे, Fake Breakout के ट्रैप में नहीं फंसोगे। ये देखो, ये भी समझ गए होंगे। दूसरी बात, अब आते हैं तीसरी बात पर कि वेट फॉर रीटेस्ट। तीसरा जो पॉइंट है आपको हमेशा याद रखना है कि जब भी आपको break out trade करने का आ, मौका मिले या आपको करना है break out trade, तो सीधा ट्रेड मत ले लो, ठीक है। आप क्या करो, एक पुल बैक या रीटेस्ट आएगा उसका वेट करो। कैसे होता है रीटेस्ट, यहां पर देखो, देखो यहां पर ये मार्केट क्या किया, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, और ये यहां से ब्रेकआउट किया, ठीक है। एक हायर हाई हायर लो करके जा रहा था और ये वाला लेवल था, देखो मैंने बनाया भी है, ये कौन सा लेवल है, रेजिस्टेंस का लेवल है, ये देखो आर, ठीक है, ये रेजिस्टेंस का एरिया है। यहां पर आकर मार्केट को नहीं तोड़ना था, नीचे आना था, लेकिन ये कमजोर रेजिस्टेंस होगा इसलिए इसने इसको तोड़ दिया। अब देखो ध्यान से इस कैंडल को, ये कैंडल बहुत कुछ कहती है। ये यहां पर आप लोग फंस जाते हो और कई बच्चे तो यहीं निकल जाते हैं क्योंकि उतना एसएल ही नहीं होता उनका, वो घबरा जाते हैं। देखो मार्केट ने यहां से ब्रेकआउट किया इस ग्रीन वाली कैंडल में, ग्रीन वाली कैंडल में जब ब्रेकआउट किया तो उसके बाद क्या किया, अब कई लोग यहां खरीद लेते होंगे, यहां पर बाय कर लेते होंगे। अब जिसने यहां पर बाय कर लिया उसके साथ दो दिक्कतें हैं, उसने महंगे भाव में खरीद लिया पहली चीज तो, तो महंगे भाव में खरीद लिया तो उसके साथ क्या दिक्कत होगी कि जैसे ही मार्केट अपने आप को रिटेस्ट करने आएगा उसका जो पोजीशन साइजिंग है वो लाल दिखाएगा, रेड हो जाएगा। अब कितना नीचे आया देखो, पूरा का पूरा उसी कैंडल तक नीचे भी आ गया। यहां पर ध्यान से देखो, ये एक लाइन खींचता हूं मैं यहां तक, देखो यहां तक बाय किया उसने और ये कैंडल पूरी की पूरी वहीं तक आई रिटेस्ट करने के लिए। प्राइस क्या करता है, जब भी ऊपर जाना होता है तो ब्रेकआउट के बाद, बाद कई बार अपने आप को रिटेस्ट करता है, मतलब लगभग 60 टू 70% टाइम क्या करता है वो अपने आप को रिटेस्ट करता है। वो रिटेस्ट भी क्यों करता है, क्योंकि बड़े जो लोग होते हैं उनके ऑर्डर्स पेंडिंग होते हैं, वो सस्ते भाव में खरीदते हैं, कभी भी महंगे में नहीं खरीदते, इस बात को याद रखना। तो जब तुमको यहां पे महंगे में खरीदवा दिया, अब उनकी जो ऑर्डर है वो बचे हुए हैं, उनको और खरीदना है, तो वो क्या करते हैं, प्राइस को नीचे लेकर आते हैं थोड़ा सा। जैसे ही प्राइस नीचे आता है, तुम जैसे लोगों को या हम जैसे लोगों को क्या करता है, प्राइस निकाल देता है। क्यों निकाल देता है, क्योंकि हम रिटेलर है, हम जैसे ही लाल दिखता है भाग जाते हैं, है ना, और समझदार व्यक्ति नहीं भागता है, उसे पता होता है कि कहां क्या होना है। तो हमको भगा के यहां पे हमारी क्वांटिटी जो है, जो हमारे पास माल पड़ा था ना थोड़ा थोड़ा, वो खरीद लेते हैं। क्यों खरीद लेते हैं, क्योंकि उनको पता है यहां से ऊपर जाएगा। अब जैसे ही तुम बेचते हो उसके बाद मार्केट एक रैली लगा देता है, ऊपर चला जाता है। क्यों चला जाता है, क्योंकि तुम लोगों को यह नहीं पता कि तुमको रिटेस्ट पर खरीदना है। कहां पर खरीदना है, रिटेस्ट पर। जैसे ही ब्रेकआउट होता है एक बड़ी कैंडल के साथ, यदि आपका स्टॉप लॉस मैनेज नहीं होता है तो कभी भी बाय नहीं करना चाहिए। बाय तभी करना चाहिए जब आपके स्टॉप लॉस के या तुम्हारा जो रिस्क मैनेजमेंट है उसके एरिया के अंदर आए। चला जाए ट्रेड, चला जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रूल तोड़ोगे तो नुकसान तो होगा ही, याद रखिएगा। तो आपको क्या करना है, ये जैसे मान लो बड़ी कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया, अब ब्रेकआउट कर दिया, आप टेंशन मत लो यार, टेंशन मत लो, निकल जाएगा निकल जाएगा, रिटेस्ट होने दो उसको। जैसे ही ये प्राइस यहां पर आए और आपको सस्ते में मिले, अब क्या कर लो, आप खरीद लो। अब वैसे भी तो आप यहां खरीद के यहां का स्टॉप लॉस लगाने वाले थे, तो यदि यहां खरीदोगे तो ये स्टॉप लॉस कम हो गया ना तुम्हारा, कितनी सिंपल सी बात समझा रहा हूं कि ऊपर ऊपर खरीदते तो वैसे भी स्टॉप लॉस बहुत बड़ा होता, तो अभी तो तुमको खरीदना ही है तो प्राइस को नीचे आने दो। अब नीचे आता है तो तुमको लगता है नीचे नहीं आता इसलिए नहीं खरीद पाते तुम लोग। दिक्कत यही है क्योंकि नीचे आएगा तो, तो वो लाल कैंडल बनेगी, लाल कैंडल को देख के तुम फिर डर जाओगे। क्यों डर जाओगे? क्योंकि तुमको लगेगा यहां खरीदे तो नीचे नहीं चले जाएगा, नीचे जाएगा तो मेरा नुकसान हो जाएगा। अरे वैसे भी तो नुकसान हो रहा था, इस बात को समझो। यहां पर यदि खरीदते, यहां का स्टॉप लॉस लगाते तो वैसे भी तो नुकसान हो रहा था। यदि आप नुकसान होगा तो कम होगा ना स्टॉप लॉस, क्योंकि आपका छोटा आ रहा है, क्योंकि आपने कम भाव में खरीदा है। इस बात को जिस दिन समझ जाओगे तुम्हारी ट्रेडिंग स्टाइल जो है ना, तुम्हारी लाइफ चेंज हो जाएगी। आप बड़े लोग क्या करते हैं, यहां पर खरीदते हैं और एकदम कम भाव में खरीदा और सीधा फिर जाने देते हैं और उसका प्रॉफिट उठाते हैं। तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को आपको समझना होगा कि वेट फॉर रीटेस्ट। अगला चौथा पॉइंट उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये तीन बातें ध्यान रखना, तुम Fake Breakout से बच जाओगे। एक और बात है जो मुझे आपको सिखाना है, ठीक है, यूज वॉल्यूम फॉर ब्रेकआउट। अब ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। जब भी आप स्टॉक को ट्रेड करते हैं तो वहां पर वॉल्यूम का एक इंडिकेटर होता है। वॉल्यूम का इंडिकेटर लगा लो, मैंने इंडिकेटर वाली सीरीज में सब सिखाया है कि कहां से क्या लगाते हैं, तो वहीं चले जाना, वॉल्यूम लिखना, कोई सेटिंग में कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। नीचे इस प्रकार से यहां पर आपको वॉल्यूम की लाइंस दिखने लगेगी। अब यदि स्क्रीन में एकदम कम दिख रही है तो टेंशन मत लेना, यहां पर ये लाइन जो है अच्छी खासी दिखने लगेगी। अब अच्छी खासी दिखेगी तो क्या होगा, देखो ये कोई तानला नाम का एक स्टॉक था जो कि ब्रेकआउट दिया था और उसके बाद गैप अप करते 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 ऊपर गया था और ये बहुत प्राइस बढ़ा था इसका। देखो 86 पे इसने ब्रेकआउट दिया था और ये पता नहीं कहां 2-3 हजार रुपए के प्राइस पे चला गया था बाद, बाद में, तो ये बहुत बड़ा ब्रेकआउट था। अब देखो ये यहां पर एक रेजिस्टेंस की लाइन थी, इसने जब ब्रेकआउट दिया यहां पर, तो यहां पर ये देखो ये छोटी छोटी सी कैंडल बन रही थी पहले, ये देखो मतलब ये जो ये जो वॉल्यूम है ये बहुत छोटा छोटा सा बन रहा था। आप अपने चार्ट में भी इसको लगाकर देख सकते हो कि जब भी कोई ब्रेकआउट होता है तो उससे पहले छोटी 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 सी वॉल्यूम की कैंडल बनती है, लेकिन जैसे ही जेन्युइन ब्रेकआउट होता है आपको पकड़ना है कि कैंडल के जो वॉल्यूम की कैंडल होती है उनका साइज बढ़ रहा है कि घट रहा है। तो यहां पर देखेंगे अब ह्यूज ह्यूज मतलब बहुत बड़ी बड़ी वॉल्यूम की कैंडल बन रही है, देखो मतलब बहुत बड़ा बड़ा वॉल्यूम आ रहा है। तो बहुत बड़ा बड़ा वॉल्यूम जब आता है ब्रेकआउट के बाद या ब्रेकआउट कैंडल में यदि अच्छा वॉल्यूम आता है तो इसका मतलब वहां पर जेन्युइन वायर आए हैं, आप फेक नहीं माने उसे। और वहां पर यदि आप रिस्क लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा रिस्क वहां पर ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि यदि वॉल्यूम अच्छा है किसी भी ब्रेकआउट पर, यदि वॉल्यूम अच्छा है तो आपको यह बात समझना होगा कि वो जेन्युइन ब्रेकआउट माना जाता है। 100% टाइम ऐसा होता है क्या? बिल्कुल भी नहीं, उसके और बहुत सारे कॉन्सेप्ट है, वो धीरे धीरे करके हम ऐसे ही आगे की क्लासेस में सीखते जाएंगे। लेकिन I hope कि आज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि फेक ब्रेक, जो Fake Breakout है वो क्या होता है, कैसे उसको पहचानना है, कैसे हमको ट्रेड करना है। हर एक चीज को मैंने कोशिश की है बहुत डिटेल में समझाऊं और आपको इस video को देखकर मजा भी आया होगा और इससे आपकी स्टॉक मार्केट की जर्नी में, ट्रेडिंग की जर्नी में बहुत फायदा मिलेगा, ऐसी मैं आशा करता हूं, कामना करता हूं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि ये सीरीज कैसे लग रही है और क्या आप लोग भी इंतजार कर रहे हैं, वेटिंग लाइन में हैं गुरुकुल के नेक्स्ट बैच के लिए, क्योंकि कई सारे भाई बहनों के कॉल आ रहे हैं सर हमें इसी बैच में ले लो, लेकिन क्योंकि जगह फुल हो चुकी थी, मैंने कहा था रजिस्ट्रेशन बहुत लिमिटेड है और जितने थे हमने सारे दे चुके थे, तो कम से कम बहुत सारे भाई बहन अभी भी ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं। तो अगला बैच बहुत ही जल्दी आने वाला है, अनाउंस कर देंगे हम यहीं पर कि कब आने वाला है, तो आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। पिछले बैच में आपकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है उसके लिए मैं माफी चाहता हूं। तो जो भी भाई बहन अगले बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं या रिकॉर्डेड कोर्सेज को लेना चाहते हैं, कुछ ही दिनों में आ जाएंगे। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे एप्लीकेशन का, उसको डाउनलोड करके जरूर रखें ताकि सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिलती रहे। और यूट्यूब की ये फ्री सीरीज ऐसे ही चलती रहेगी, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। कमेंट बॉक्स में थोड़ा प्यार दिखाओ यार, हजार बारह सौ पंद्रह सौ कमेंट से क्या होता है, तीन चार हजार कमेंट तो करो ताकि मजा आए। और इस video को हर एक व्यक्ति तक शेयर भी कर दो जिससे कि हर व्यक्ति Share market को आसान भाषा में सीख जाए। अगले video में फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।